Delhi Azadpur की मंडी में आज आलू का क्या भाव रहा? तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, मैं Raju bhaiya आज के इस वीडियो में सभी किसान व्यापारी भाइयों का स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, पंजाब में जो आलू की बिक्री है, बिक्री तो बहुत है, ज़बरदस्त बिक्री है, लेकिन यहाँ जो भाव है दिल्ली और पंजाब में थोड़ा सा डिफरेंस है, फ़र्क है। जो वहाँ आलू बिक जाता है उस भाव में आलू पंजाब की मंडी में नहीं बिकता है, जितना महंगा आलू दिल्ली आजादपुर की मंडी में बिक जाता है। वहाँ बड़ी मंडी है और वहाँ से अलग अलग व्यापारी आते हैं, वहाँ खपत ज़्यादा है और पूरे विश्व के आदमी दिल्ली आजादपुर के मंडी में आते हैं और अपना अपना जो कारोबार है, व्यापार है, वहाँ से सब्जियाँ उठा के ले आते हैं। और किसी का होटल है, किसी का फाइव स्टार होटल है, जैसा जैसा वहाँ मार्केट है उतना बड़ा मार्केट शायद ही किसी इलाके में है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू का जो भाव है वहाँ सबसे ज़्यादा महंगा आलू दिल्ली में बिक रहा है। और वहाँ का जो आड़ती भाई, व्यापारी भाई हैं, बहुत ही लोग मेहनत करते हैं आलू को बेचने के लिए, ताकि व्यापारी उनके पास माल लेके जाए और पैसा लेन देन का हिसाब किताब सही रखते हैं। तो जिसका हिसाब किताब सही रहेगा, पैसे का लेन देन सही रहेगा, उसके बाद उसके पास ऑटोमेटिक माल जाएगा। तो आज जो लुधियाना मंडी से आलू का भाव बिका है, इससे ज़्यादा महंगा आलू दिल्ली आजादपुर के मंडी में बिका है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, जो डायमंड आलू यहाँ सात सौ, आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ के भाव में बिक रहा है, वही आलू वहाँ जाके हज़ार, साढ़े नौ सौ, साढ़े दस सौ के भाव में वहाँ बिकता है, क्योंकि वहाँ जाने पे खर्चा लग जाता है और खर्च की वजह से डरते हैं, क्योंकि वहाँ जाने से पचास, साठ, सौ रुपये खर्चा बोरी पीछे पड़ जाता है। तो इसीलिए यहाँ से आलू कम जाता है, क्योंकि साढ़े आठ, नौ सौ आलू पंजाब में ही बिक जाता है, इसलिए वहाँ आलू का जो डायमंड आलू का सेल कम है, वहाँ ज़्यादा आलू सूर्या बिकता है। अगर सूर्या आलू की बात करूँ तो सबसे महंगा आलू सूर्या दिल्ली आजादपुर के मंडी में बिकता है, चाहे मंडी कितने भी बड़ी मंडी हो, लेकिन सबसे ज़्यादा वहाँ सूर्या आलू बिकता है और उसका वहाँ खपत भी है, वहाँ उसका बोलबाला है, वहाँ उसका ज़्यादा इज्जत है। जैसे पंजाब में डायमंड आलू बिकता है, वैसे दिल्ली आजादपुर की मंडी में सूर्या आलू बिकता है। सूर्या आलू का जो भाव रहा है, नीचे हज़ार से लेकर ऊपर ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ के भाव में सूर्या आलू का व्यापार वहाँ है। क्वालिटी के हिसाब से उसका भाव रहा है, अलग अलग वैरायटी है, अलग क्वालिटी, जिसमें ज़्यादा चमक हाईएस्ट वैरायटी का आलू है, नंबर वन क्वालिटी का है, उसका भाव बहुत अच्छा रहा है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, जितने भी आलू मंडी में पहुँचते हैं, दिल्ली आजादपुर मंडी में सभी आलू आसानी पूर्वक बिक जाते हैं और सभी आलू का जो भाव रहा है आज, अगर मैं आज की बात करूं तो आज हो चुका है सत्रह सितंबर 2024, दिन हो चुका है आज मंगलवार। आज दिल्ली आजादपुर मंडी में जो लाल आलू है, लाल आलू का भाव भी साढ़े आठ सौ लेकर साढ़े नौ सौ, दस सौ, साढ़े दस सौ के भाव में लाल आलू के का भी भाव है। लाल आलू यूपी साइड से, से, से आता है और दिल्ली आजादपुर मंडी में अच्छा उसका बोलबाला है। दिल्ली में लाल आलू भी काफ़ी मात्रा में बिक जाता है, लेकिन सूर्या आलू का टक्कर नहीं दे पाता है। जैसे पंजाब में डायमंड आलू के आगे सभी आलू फीके हैं, उसी तरह सूर्या आलू भी अपने आप में एक दिल्ली में अहम रोल निभा रहा है और सभी सूर्या आलू खाना पसंद करते हैं। जैसे पंजाब में डायमंड आलू खाते हैं, उसी तरह सूर्या आलू बिकता है दिल्ली आजादपुर के मंडी में। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, जितने भी आलू आज बिके हैं, आज के डेट में, आज के तारीख में जितने भी आलू दिल्ली आजादपुर के मंडी बिके हैं, अगर सभी आलू की बात करें तो नीचे 800 से लेकर ऊपर 1200 के भाव में, 1300 के भाव में जो हाईएस्ट आलू वहाँ तक बाज़ार आज का रहा है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आलू का व्यापार और भी अच्छा होगा, क्योंकि 15 दिन 20 दिन और हमारे किसान भाइयों को समय मिल गया है। क्योंकि किसान भाई बहुत डर गए थे कि अब क्या होगा, आलू का भाव टूट रहा है, लेकिन बारिश पड़ने से 15-20 दिन और समय मिल गया हमारे किसान भाइयों को जो स्टोर में आलू जमा किए हुए हैं। अब 15-20 दिन नहीं, एक महीना पीछे आलू हो चुका है और आलू की जो खेती है अभी 15-20 दिन बाद बुआई होगी, क्योंकि बारिश की वजह से खेतों में पानी रुक गया है और जब तक पानी सूखेगा नहीं बुआई होगी नहीं। इसलिए 15 से 20 दिन हमारे आलू के किसान भाई, व्यापारी भाइयों को थोड़ा समय मिल चुका है और रुक के वो 15-20 दिन बेच सकते हैं। तो 15-20 दिन समय बहुत होता है, 15-20 दिन में काफ़ी माल निकल जाता है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आप कहाँ से हैं, किस जगह से हैं, आप कमेंट कर बताएं कि आपके इलाके में, आपके शहर में, आपके गांव में आलू का क्या भाव है। अगर आप इस वीडियो में आए हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो नीचे कमेंट में जय जवान जय किसान जरूर लिखें, ताकि लोगों को लगे कि आप इस वीडियो में बने हैं, आपको अच्छा लगता है। तो मेरे प्यारे प्यारे किसान भाइयों, आज के डेट में, आज के तारीख में दिल्ली आजादपुर के मंडी में आलू का ये भाव रहा। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए आपसे इजाज़त चाहते हैं। जय जवान।